वहीं Israel के एस्कलन सिटी में लाइव रिपोर्टिंग के दौरान Hamas ने रॉकेट अटैक किया। सुमित चौधरी की यह रिपोर्ट देखिए।
यहाँ पर एक बार फिर से कई रॉकेट दागे गए हैं, हालाँकि आयरन डोम ने उसको निष्क्रिय कर दिया, लेकिन आप देखिए बिल्डिंग के कई हिस्सों को उसने टारगेट किया है और ये कांच के टुकड़े लगातार इन जगहों पर पड़े हुए हैं जहाँ हम खड़े थे। और अभी देखिए जितने लोग थे, मैं आपको निशान दिखाना चाहूंगा कि वो सब ऐसे ही आकर दोबारा से छुप गए हैं या फिर आप इधर से यहाँ पर अपने अपने शेल्टर्स उन्होंने ले लिए। देखिए मैं आपको दिखा रहा था कि हम ओपन में खड़े हुए थे, लेकिन अब दोबारा से जिस तरीके से टारगेट किया गया है, अगर आप स्प्लिंटर्स देखें तो आपको नजर आएगा कि कई जगह स्प्लिंटर्स के चक्कर में कांचों को भी नुकसान हुआ है, जो बिल्डिंग्स के जो कांच है उनको भी नुकसान हुआ है। हालांकि कभी भी रह रहकर इस तरीके के अटैक किए जा रहे हैं और आयरन डोम की मदद से, क्योंकि सायरन बजा, सायरन बजने के तुरंत बाद करीबन कई रॉकेट्स आए और जिसको आयरन डोम ने निष्क्रिय किया। लेकिन मैं आपको बता रहा था दिन में भी कुछ ऐसा ही हुआ था, लेकिन फिर भी कई रॉकेट्स ने जाके रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स को टारगेट किया, कुछ लोगों को कैजुअलिटी भी हुई है और ये आलम हर जगह है इस समय मौजूद। और देखिए मैं जिस तरीके से आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अभी यहाँ पर क्या आलम है, क्या चीज़ें हैं। ये राक ये रॉकेट है, रॉकेट्स हैं जिनके टुकड़े अगर आप देखें, और देखिए ये सभी लोग यहाँ पे पिक्चर्स भी, ये सभी लोग इसकी पिक्चर ले रहे हैं जो अभी गिरा है यहाँ पर एक टुकड़ा। और देखिए लगातार इन इलाकों के अंदर इसी तरीके से रॉकेट के टुकड़े या चीज़ें आपको नज़र आ जाएंगे। अभी भी आप सुनेंगे तो आपको बूम की आवाज़ या फिर बम्बार्डमेंट की आवाज़ नज़र आ रही है। बहुत करीब ये इलाका है और मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ, सारी तस्वीरें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्या डर, क्या दहशत है इस समय इस जंग को लेकर Israel के। भले ही Israel लगातार Hamas के ठिकानों को टारगेट कर रहा है, लेकिन अभी भी ये माना जा रहा है, कहा जा रहा है कि Hamas की तरफ से भी अटैक्स रुक नहीं रहे हैं।
वहीं गाजा से दिल दहलाने वाला वीडियो सामने आया है। इजरायली हमले का दर्दनाक वीडियो है ये, दर्दनाक तस्वीरें। हमले के बाद गाजा पट्टी दहल उठी है, अपनों की मौत पर रोते बिलखते लोग नजर आ रहे हैं। तो युद्ध के बाद की स्थिति कैसी है, इन तस्वीरों को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है।